हेलो असलाम लेकुम वेलकम बैक तो मैं चैनल आज मैं आप लोगों को नेचलल इंग्रीडियन्ट से कॉम्पैक पौडर बनाना सिखाऊंगी तो यह एक रिक्वेस्टेट वीडियो है तो मज़े काफी दिन से रिक्वेस्ट भी आरी थी पिग्मेंटेशन है तो उनको भी यह कुछी दिनों में रिमूफ कर देगा तो चलें इस पौडर को बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस कॉम्पैक पौडर को बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले टू टी स्पून कॉन फ्लार लेंगे फिर हम लोग इस कॉम्पैक पौडर को स्टोर करने के लिए अपने किसी भी और कॉम्पैक पौडर का कंटेनर ले लेंगे आप लोग इसके जगा कोई सा भी कंटेनर यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले हम लोग तुरह सा वाटर लेंगे तो सबसे पहले हम लोग कॉन फ्लार में सैंडल पौडर एड़ कर देंगे दैन हम लोग इन दोनों इंग्रीडियंट्स को बल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने न दोनों चीजों को बल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अगर आपका स्किन तोन हगए तो आप लोग इसमें धोड़ा से कोड़ा पॉलर एट कर देंगे और अगर आपका स्किन तोन फोरग से फिर की तरफ तो आप लोगई थो तो मैंने इसको बल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है उसके बाद हम लोग इसमें थोड़ा थोड़ा करके वाटर एड़ कर लेंगे और इन सब चीजों को अगेन बल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह मिक्स्चे थोड़ा से थेक हो रहा है तो हम लोग इसमें थोड़ा से वाटर और एड़ कर लेंगे एंड पर हम लोग अगेन मिक्स करेंगे लोग तो हम लोग इसमें थोड़ा से और तेन लोगें तो हम लोग इसमें थोड़ा से आधिन हो गया है करेंगे और अगेन बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने सब चीजों को बल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारे कॉमपेक्ट पॉडर का मिक्स्चर कुछ इस कंसिस्टेंसी में बनकर रैडी होना चाहिए तो अब हम लोग इस मिक्स्चर को किसी कंटेनर में फिल कर लिए तो आप लोग देख रहें जो compact powder तो इसे dark color में होगे है आप लोगों के इसकी tension लेने की बिल्कु ज़रूत नहीं है sandalwood powder के कुछ particles है जो container के उपर आगा है जब यो dry होगा तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा और हम लोग इसको at least one day sunlight या तो fan के नीचे dry होने के लिए रख देंगे तो यह next day है और आप लोग देख सकते हैं कि compact powder dry भी होगे और मेरा compact powder ready भी हो चुका है बिल्कुल अच्छे से तो अब मैं आप लोगों के इसको अपने hand में apply करके दिखाती हूं वाओ guys you can see compact powder कितना pigmented बना है तो इस compact powder ने मेरे hand को बहुत ही अच्छे से brighten up किया है तो यह compact powder as a cosmetic product भी अच्छे से work करेगा ही लेकर यह आपके skin को naturally भी काफी smooth and healthy रखेगा तो आप लोग भी इस compact powder को अपने हों में जरूर ड्रॉय करें आप मिझे comments में बताएं कि आप लोगों को यह कैसा लगा so I hope आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छे लगी होगी अगर अच्छे लगी तो please मेरी इस वीडियो को like करें and मेरे चैनल को subscribe करें तो मिलते हो मैं आप से अपनी next वीडियो में तब तक करे लिए take care and bye